हैं तो भाइ्व सबसे पहले काई मास्टर को खोलें हां से फूल इसक्रीन विडियो वाले पर कुलिक करें और उसके बाद आप मीडिया पजाकर एक बेगराउंड को चुन लें तो मैं यहां से एक ब्लेक बेगराउंड को चुन लेता हूं और इसे खीच कर थोड़ा बड़ा कर लेता हूं और लेयर में जाकर फिर से मैं एक अपना फोटो को सेलेक्ट करता हूं और यह मैंने photo select कर लिया इसे खीच कर थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूं और इसे यहां से भी खीच कर बड़ा कर लेता हूं और शिपात मैं यहां से जाकर अपने music को चुनूँगा मतलब मैं अपने audio को चुनूँगा तो मेरा audio इस file में है तो मैं यहां से audio को ले लेता हूं और मैं यहां से बोलना चालू करता हूं तो इसे थोड़ा सा cut कर देता हूं क्योंकि मेरा आवाज थोड़ा lid से है तो अब मैं सुनता हूं तो थोड़ा सा और cut कर देता हूं तो यहां से ढूंड रहे थे तो उसे पहले मैं एक फिल्टर को यूज करता हूं तो मेरा फिल्टर इस फाइल में है तो मैं इस फिल्टर को ले लेता हूं और इसे खीच कर थोड़ा बढ़ा कर लेता हूं इसके मीजिक को भी अ कि हटा देता हूं और इसे क्रोमा की इसका ować कर देता हूं और इसके पाथ इसका जोई फेक्ट है मैं इसको इफेक्ट काS का और रेड आग वाला करता है आग ौला से भी अच्छा ये रेड वाला दिखता है तो मैं थोड़ा प्ले करकर देखता हूँ तो ढूंड रहे थे यहां से हैं तो मैं यहां पर टेक्स में जाकर लिखता हूँ ढूंड रहे थे वह मुझे है कि तो इसे थ्टोड़ा बड़ा कर लिए और इसकी एक लर को थ्टोड़ा शेंज कर लेता हूँ और आफ यहां नीचे रखता हु नीचे यहां ठीक है कि और इसके इन अनिमेसio को फैइट में करता हूँ और अब मैं प्ले करके देखता हूं इसे तो यह थोड़ा लेट से आ रहा है तो मैं इसे थोड़ा आगे कर देता हूं तो यह ठीक है तो यहां से है भूल जाने भूल भूल जाने के रास्ते तो फिर से मैं इसके कलर को चेंज करता हूं और इसे बड़ा करके थोड़ा सा इसके बराबर में नीचे कर लेता हूं और इसके फैट को आउन कर लेता हूं और यहां से इस अगले टेक्स को कट कर देता हूं और अब मैं इसे प्ले करके देखता हूं तो दोस्तों इसी तरह आप अपने फोटो पर सारी लिख सकते हैं तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्तों